विजेंद्र कुमेरिया का जन टेलिविजन इंडस्ट्री के उन चुनिंदा एक्टर्स के लिस्ट में से आता है जिन्होंने अपनी पूरी पढ़ाई खत्म करके जॉप करने के बाद एक्टिंग लाइन में कदम रखा और यहां भी सक्सेस्फुल रहे। बहुती कम लोगों को ये बाद पता है कि विजेंद्र एक्टर बनने से पहले सिविल एविएशन में जॉप किया करते थे और जॉप छोड़कर इस इंडस्टी में आने पर उन्हें लोगों ने ये खाता कि तू गलती कर रहा है। पिर कैसे वो इस इंडस्टी में आये, कैसे उन्होंने इस इंडस्टी में अपने करियर की शुरुआत की, बिना एक्टिंग कोर्स जॉइन किये, कैसे आती है उन्हें इतनी अच्छी एक्टिंग, किसे वो अपनी लाइफ का लेडी लख मानते हैं, क्या है उनकी लव जल्दी ही बनना चाते हैं, विजेंद्र कुमेरिया की लाइफ से जूड़ी ऐसी ही सारी अंजानी बाते मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी, तो बने रही इस वीडियो के एंड तक, बट उससे पहले मेरे इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना, प दियाना पंजाब की एक मिडल क्लास फैमली में हुआ था, लेकिन उनकी परवरिश एहमदाबाद गुजरात में हुई, उनकी फैमली में उनके फादर प्रमोद कुमेरिया, मा उशा कुमेरिया के अलावा एक एल्डर ब्रदर और उनकी फैमली भी है, साथ ही विजेंद्र खुद भी मैरिड है और उनकी एक प्यारी सी डॉटर भी है जिनका नाम है किमाया, उनकी लव मैरिज की इंट्रस्टिंग से स्टोरी आगे वीडियो में जानेंगे, उससे पहले उनकी अर्ली लाइफ और करियर स्ट्रॉगल्स की बात कर लेते हैं, विजेंद्र ने अपने स्कूलिंग से लेकर कॉलेज सकी पढ़ाई एहमदाबाद से ही की, अपने स्कूल देज से ही वो एक्स्ट्र करिकुलर अक्टिविटीज में एक्टिव थे और स्टेज फेस करने की आदत उनकी वहीं से पढ़ गई थी, बाद में कॉलेज देज में आते ही उन्होंने मॉड रहाई करके एक सिक्योर जॉब पा लेने की ही एडवाईज दी थी, इसलिए विजेंदर ने कभी अपनी पढ़ाई को लाइटली नहीं लिया और उनकी बात मानकर सबसे पहले जॉब पकड़ी, तर असल बीकॉम में ग्राजुशन करते करते पहले उन्होंने कुछ टाइम क मुंबई शिफ्ट होना पड़ा, मैं एक बात और क्लियर कर दू कि विजेंदर को लेकर काफी लोगों का मिस्कंसेप्शन रहता है कि वो पहले पाइले थे और फिर एक्टर बन गए, बट विजेंदर ने ये बात खुट वीट करके क्लियर कर दी थी, कि वो पाइले नहीं बलकि Jet Airways में as a cabin crew, domestic और international flights के लिए job किया करते थे, जिसके लिए वो दो साल तक कतार में भी रहे, खैर तो मुंबई आकर पहले वो फिर से side by side modeling करने लगे, बट वो इसको लेकर जादा serious नहीं थे तो उन्होंने वो idea drop कर दिया और aviation job इस्टार्ट कर दी, इसी दोरान उनकी म shit ही नहीं कर पारे थे, इस पर प्रीती ने clearly उनसे कह दिया था कि मैं उस type की लड़की नहीं हूँ जो time pass करे और भूल जाए, और वो उनसे शादी भी करना चाती है, विजेंदर के मन में पहले से ही उनके लिए same feelings थी और उन्होंने भी हाँ बोल दिया, और काफी time friendship और relationship में रहने के बाद विजेंदर और प्रीती ने साल 2016 में शादी कर ली और इसी साल उनकी बेटी का भी जन्म हुआ, और यही वो year था जिस साल से विजेंदर के acting career का graph उपर जाने लगा, और इसलिए वो अपनी बेटी किमाया goal अपना lucky charm मानते हैं, खेर तो जौब करने के initial days में कह ही नक ही उनके मन में एक्टर बनने का वो सपना जिन्दा था, कुछ साल यहां जौब करने के बाद एक दिन अचानक उनके मन में खयाल आया कि इस सपनी को सच करना है तो कर ही लेते हैं, और उन्होंने खुद को देड़ साल के लिए चांस दिया, और घर पर बोल दिया कि य हमेशा सपोर्टिव रहे और उनकी वाइफ प्रीथी भी, पर कुछ रिलेटिव्स और फ्रेंड्स कहने लगे के विजेंदर का ये डिसीजन बिल्कुल गलत है और वो इतनी अच्छी खासी जौब चोड़ रहा है, यह सब सुनकर उनकी मा थोड़ा इन बातों से इंफ्लू जिनमें से दू दर्शन के एक शो में उन्हें पहला रोल एक साइड रोल मिला था, जिस शो के बारे में रेरली ही लोगों को पता है, वो उनकी लाइफ का पहला रोल था और उसके बाद एक और शो उन्होंने डीडी नैशनल के साथ किया, साइड रोल होने की वज़ा से उन अच्छे रोल्स के ओफर्स मिलने लगे ना कभी एक्टिंग और ना ही कभी थेटर करने वाले विजिंद्र का कहना है कि ओडिशन्स और रिजेक्शन्स की प्रोसेस में वो पता नहीं कब एक्टिंग सीख गए चोटी बहु शो के बाद वो प्यार का दर्द है शो में समीर दे सेड़ी साइड देखने को मिली और जल्दी ही उन्हें नेक्स्ट शो सूफियाना प्यार मेरा में मादव कृष शर्मा का डबल रोल प्ले करने का चांस मिला इस शो के बाद वो नागिन 4 और 5 में देव पारिक के रोल में नजर आये और एक तक पूर के शो ने विजेंद्र को हच से जदा पॉपिलर बना दिया इस शो में वो निया शर्मा की अपोजट कास्ट की गए थे पर हमेशा से ही विजेंद्र डिफरेंट रोल्स की तलाश में रते थे और ऐसा ही एक चैलेंजिंग रोल का ओफर उन्हें टीवी शो आपकी नजरों ने समझा में ओफर और इस रोल का ओफर मिलते ही वो बहुत एक्साइट थे क्योंकि इसमें उन्हें एक सिख लड़के का रोल निभाना था और उनके लेट फादर-इन-लौ भी पंजाबी थे और उनके एक अच्छे दोस्ट भी थे इसलिए अंगत ये रोल उन्हें डेडिकेट करना चाते थे इसमें वो हिमानशी पारशर के अपोजित नजर आ रहे हैं जिनकी लाइफ स्टोरी का लिंक मैंने कमेंट सेक्षन में दे दिया हैं विजेंद्रे से जब रियालिटी शोस का पार्ट बनने के बारे में पूछा गया तो उन्होंने बिग बॉस का पार्ट बनने से मना कर दि कि वो बच्पन में काफी नौटी थे और उन्हें उनकी एक टीचर पर क्रश्ट था तो वो अपनी मैम से ये वोलाए थे कि जब मैं बड़ा हो जाऊंगा तो आपसे शादी करूंगा साथ ही वो अपनी बेटी की माया को खुद के रोल्स या शोस नहीं दिखाते क्योंकि उ विजेंदर को एक बार स्क्रिप्ट में कुछ रीजन्स की वज़े से राइटिंग करने को बूला गया था और तब उन्हें समझ आया था कि लिखने में तो बहुत ही मज़ा आता है और उनकी उस दिन की मजबूरे ने उन्हें राइटर भी बना दिया और वो शायद काफी डालोग्स और स्क्रिप्ट भी लिखते हैं तो यह थी एक छोटी से लाइट स्टोरी विजेंदर कुमेरिया की लाइट से आपको मेरी ये महनत पसंद आये होगी यदि हाँ तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और अपनी नेक्स सेलेब्रिटी लिक्वेस जरूर लिखें ना फिर आऊंगे एक ऐसे ही नए वीडियो के साथ तिल रेंट से कनेक्टिट बीएप्यू झाल मेरे ना जरूर जरूर आपको ।ाइब